बिसमिल्लायरहमानरहीम, अस्सलामुलेकूम, वेलकम तू लिंकिन सलूशन, अगर आप भी फेस्बुक एड्स के साथ स्ट्रगल कर रहे हो और आप इतना पैसा लगा रहे हो अपने प्रॉडक्स एड्विटाइजमेंट पे और आपको रिजल्ट नहीं आ रहे हो, आपको सेल लेते एड्स चलाने के के वहाँ पे हमारा प्रॉफिट मारजनी प्रॉडक्स में खतम हो जाते हैं कि हम करे तो क्या करें, तो इस AI के दोर में हम किसी के मुक्ताज नहीं है, बस AI है, तो सब है, लेकिन AI का आपको सही यूज भी आना चाहिए, अगर आपको AI का सही यूज न Digital Marketing या Meta Aids का कोई भी knowledge नहीं है, तो बस यही काफी है, बस अभी मैं आपको step by step बताने वाला हूँ किस तरह आप AI के मदद से अच्छे से advanced level तक का और professional aid चलवा सकते हैं, जिसमें आपको किसी की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, even a digital marketing agency का भी, इसके लिए आपको क्या करना वीडियो वाच करनी पड़ेगी, और कोई भी step आप मिस नहीं करेंगे, क्योंकि यह बहुत ही technical video है, और बहुत ही easy steps में आपको समझाने वाला हूँ, तो अगर आप इसमें एक भी step मिस करेंगे, तो समझो आपको कुछ समझ नहीं आएगा, और पिर आपको किसी marketing agencies को 1000 और र सकते हैं, तो जी दोस्तों मेरा नाम है आरिफ मुहमद और आप देख रहे हैं LinkedIn Solution YouTube पे, आज की वीडियो में हम Deep Seek AI, जो के बहुत ही advanced model AI का, और अभी 6 GPT के मुकाबले में market में आ चुका है, तो अगर आप Deep Seek का use करेंगे और R1 feature का use करेंगे, जो की उसकी thinking बहुत advanced level की है, तो आप इसे amazing results हासिल कर सकते हैं, आपने use के से करने, आई में आ जाएगा, तो मैं यहां पे आ गया हूँ, और Deep Seek के main interface पे, और यहां पे try करते हैं, कि Deep Seek हमें कैसे help करता है Facebook Aid से लाने में, तो मैं यहां पे लिखता हूँ, can you help me to run Facebook Aid, तो अब देखते हैं, क्या response आता है AI ठीक है, अब देखो, यहां पे यह thinking कर रहा है, यहां पे Deep Think, R1 एक feature है, जो deeply think करता है, पिर उसके बावज़र आपको वो answer करते हैं, अब देखो, इस से हम step by step अपना इतना amazing ad create कर वा सकते हैं, कि आप सोच भी नहीं सकते हैं, अब यहां पे देखें, इसने यहां पे हमें कह लोकेशन, demographics, interest, behavior, यह सारा कुछ यहां पे हमें समझा रहे हैं कि आपने step by step कैसे करना है, तो जब अगर आप बहुत beginner हो, आपको बिल्कुल ABC का भी नहीं पता, तो step by step यहां पे एक, दो, तीन, चार steps, इस तरह steps लिखके आपको समझा रहे हैं, तो यहां से आप completely सीख सकते ह एक चीज़ को बिल्कुल simple लबजों में लिखा, अगर आप इसे तोड़े next level के हैं, आपको इसकी ज़रूरत नहीं, आपको इन सारी चीज़ों को पता है, तो अब यहां पे आते हैं, देखो यहां पे for example, I want to run an ad for iPhone 15 Pro Max case cover, okay, my targeted country is, sorry for the spelling, my targeted country is, UAE, give me a complete step by step guide to get a best result, okay, यहां पे मैंने यह prompt दे दिये, ठीक है, अब यहां पे यह prompt देखे, अब देखो यह thinking कर रहा है, अब देखो यहां पे, okay, the user want to run a Facebook ad on iPhone 15 Pro Max cover, अब देखो यहां पे यह इतनी amazing strategy हमें दे देगा, step by step, कि आप सोच भी नहीं सकते, तो okay, इसने यहां पे generate कर दिया है, step by step, बहुत basic से, अब हम campaign objective पे आते हैं, यहां पे जो कि बहुत important है, campaign objective क्या चीज़ है, अब देखो यहां पे यह add, for example, मैं यह add चला रहा हूँ, ठीक है, यहां पे सबसे पहले आपने अपने budget को set करना होता है, यहां पे आपने audience को target करन होता है, तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि आपकी targeted country किया है, तो यहां से आप देखो United States है, यहां से आप इसको change कर सकते है, आपका for example, मेरा है United Arab Emirates है, ठीक है, UAE है, तो यहां मैं UAE को target करूँगा, ठीक है, अब UAE में अगर आप specifically आपने target करना है, तो आप इसमे specifically भी targeting कर सकते है, यहां पर आपने budget set करने ही सारी ही, अब यहां पर आते है, प्रॉम्ट जो हमने दिया है, डीप सी को, अब देखो, यहां पर यहां पर यहां पर आपको बता रहे है कि United Arab Emirates में आपने करना है, पिर आपने इसमें targeted करनी है, आपने दुबई, अबुदाभी और शार्जा को target करने है, क्योंकि यहां पर जो लोग रहते हैं, यहां पर आइफोन users बहुत ज्यादा है, यह internet से data check करके आपको बता रहा होते है, ठीक है, यह आपको बता रहा है कि आपने UE में, और UE के साथ आपने, यहां पर आपने states को, देखो search for countries, like मैं दुबई को target कर करना है, यहां पर मैंने अबुदाबी को target कर दिया, अब देखो, पूरे UE में जितने भी states है, रसल खेमा है, उम्मल कुईन है, या जो भी बहुत सारे states है, अभी वहां पर show नहीं होगा, यहां पर specifically इन तीन states में show होगा, यहां पर iPhone users बहुत ज्यादा है, तो जब उनको मेर aid देखेगा, तो वो मुझसे purchase करेंगे, अगर as a beginner में proper targeting ना करता और मेरा aid सब लोगों को show होता, वहां पर मेरा पैसा waste हो जाता है, तो यह बहुत important है, यहां पर, number one, अच्छा second number पर यहां पर आपको बता रहा है कि age 18 to 45, यह आपके लिए must है, अब देखो 18 to 45 के लोग iPhone ज् users in this age group are more likely to upgrade, अब यहां पर आपको बता भी रहा है, अब gender में जाना है, तो gender में आपने आल को, जो है नब वो choose करना है, male female subuse करते है, iPhone तो यह आपने आल को select करना है, फिर हब जाते, detail targeting में जो के बहुत important है, जो कि मैंने आपको start में बताया, detail targeting में हम क्या करते है, detail targeting में हम interest based पे targeting करते है और behavior based पे targeting करते हैं, अगर हम interest based targeting की बात करने तो यहां पर इह हमें खुद बता रहे है कि हमने iPhone 15 Pro Max को target करना है, Apple products वालavic interest को हमने target करना है, mobile accessories वालो को करना है, tech gadgets वालो को हमने करना है, तो यह must है कि हम इन interest वालो को target करें, जो प्रियुद जिस प्रॉडक में ज मुझे कोई बंदा ads पे ad दिखा रहा है तो मेरा क्या वो तुमें लहीं नहीं रहा मैं तो उसका customer ही नहीं हूँ ना तो जो हमारा customer है जो हमारे product में interested है आपने उसको target करने है आपने यह गलती नहीं करने के भाई बस सब को नजर कमजोर है और आप उसको glasses दिखा रहे हो कि भाई यह नजर के लिए ठीक है तो वो आप से लेगा अगर मेरी नजर ठीक है और मुझे कोई बंदा नजर वाली glasses दिखा रहे है और मुझे बेच रहे तो वो मुझे चाहिए ही नहीं ठीक है तो आप हमने उस राइट कस्टमर को वो चीज दिखाने ताके वो हमसे वो परचेस करें अगर जब आप अपने कंट्री को टार्गेट करेंगे तो आपको अपने कंट्री के मताबिक यह आई टूल गाइड करेंगा और बताएगा पिर बीहावियर टार्गेटिंग पियाते हैं आपको बतारे के इनगेच शॉपर आउनलाइन शॉपर अपर फ्रीक्वेंट ट्रेवलर्स टारगेट एक्सपेट्स टॉरिस्ट इस तारह के लोगों को आप टार्गेट कर सकते हो पिर आपने एक्स्लूट किसको करना है यह इसमें आप कर सकते look-alike audience में आपको target कर सकते create one person look-alike audience from your best customers उसके इलावा budget का भी आपको बता रहा है कि आपने budget कितना set करना है budget and schedule आपको बता रहा है कि budget आपने start with 50 दिरम up to 100 per day test for 3 to 5 days आपको बता रहा है कि 3 से 5 दिर में आपने इसको test करने पचास से लेकर 100 दिरम के बीच में आप इसमें budget set कर सकते run continuously are set peak time in and weekends अब देखो यहाँ पर आप तो continuously run करना है या आप target करे weekends को ठीक है weekends में peak time आप target करे जहाँ पर लोग ज्यादा phone use करते हैं और देखते तो वहाँ पर क्या होता है आप right time पर right customer को right चीज दिखा रहे हो इसकी 99% चांसे से को वह बंदा आपसे वह चीज पर चेस करेगा उसके बाद आपको bit का भी यहाँ पर strategy बता रहे है number 6 पर आपको 8 creative design का भी बता रहे है कि आपने किस तरह 8 creative बनाना है जो कि यह बहुत important है अब देखो आप इतनी boring picture लगाएंगे न एड्स में कोई बंदा उसमें interest नहीं लेगा आप कुछ out of the box करें कुछ अच्छी images आप capture करें कुछ अच्छे designs बनाएं कुछ अच्छा सा UGC बनाएं कुछ AI कोई video बनाएं products की आप वो customer को देखाएं आजकल जो सबसे ज्यादा results जिससे आप gain करें वो UGC है UGC की videos बनाके आप अच्छे से अच्छे customer को target कर सकते तो आपका UGC अच्छा होना चाहिए यहाँ पर आपको बतार है high quality images को use करे lifestyle shots ले 15-30 seconds का कोई video आप प्रोड़की वो बनाएं और UAE के deserts looks दे दे और उसका UAE का theme दे इस तरह हम country targeting कर रहे specific local logo को target कर रहे तो इस तरह हमने targeting करनी होती है उसके बाद यहाँ पर आपको text का बता रहे कि आपने कौन सा text यूज करना है आपने किस तरह captions लिखने हैं catchy captions बहुत matter करती है गर आप catchy captions नहीं लिखते कोई boring text लिख देते हैं आप वहाँ पर भी आपको result नहीं आने वाला यहाँ पर headlines आपको CTA का बता रहे है call through action का languages का बता रहे कि आपने Arabic और English को must target करना है क्योंकि यहाँ पर जो लोग रहते वह Arabic और English ज्यादा बोलते हैं तो आपने in languages को आपने ज्यादा target करना है पिर add placements आपको बता रहे कि Facebook feeds में, Marketplaces में, Instagram में, feeds में, stories में आपको बता रहे है वह आपको one by one बता रहे है कि आपने क्या करना है आप यकीन माने अगर आपने इस चीज को follow किया है जो यहाँ पर आपको AI बता रहे है तो आपको किसी agency की ज़रूरत नहीं है ना आपके पास इतनी expertise होनी चाहिए बस आपके पास इतना दिमाग होना चाहिए कि आप इस tool को follow करे जो आपको बता रहे है आप कम असकम 3-5 days उसको test करके आप देख ले फिर आप अपने results को देख ले जो आप पहले एड चला रहे थे तो आपको कितना conversion आ रहा था और जब आप अभी एड चला रहे हो तो आप आपको कितना फाइदा हो रहा है तो यह इतना amazing tool है यह आपका इतना help करता है कि आप सोच भी नहीं सकते तो मैं हमेशा recommend करता हूँ कि अपने businesses में AI को integrate करे AI का use must लाए अगर आप अभी भी अपने businesses में AI का इस्तिमाल नहीं करते तो समझ ले आप दुनिया से बहुत पीछे AI का use आप मस्ट करें अपने businesses में इससे आपका बहुत help होने वाल है जो आप लोगों को payments देते हो payment करते हो कि भाई आप इस चीज में export हो मुझे बताइए किया करूँ अगर आपके पास थोड़ा बहुत time है थोड़ा बहुत दिमाव है बेटके AI से आप इतना help ले सकते हो कि आपका बहुत सारा काम बगेर पेसो का हो जाता है तो मुझे उमीद है वीडियो आपको पसंद आ गई होगी अगर आपके जहन में पिर भी कोई question है आप मुझसे comment section में पूछ सकते है एड को properly आपने run कैसे करना है इस tip बाइस tip क्या process है इसके लिए मैंने वीडियो बनाई ह नोटिफिकेशन आपको बरवक्त मिल सके मुझे दीजिए जाज़त next वीडियो तक तब तक के लिए अलाहाफिज